हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं Vishal Arora एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अनअकैडमी के, <coughs> माफ कीजिएगा, JRF Academy के इस प्यारे से प्लेटफॉर्म पर। तो जल्दी से Class के साथ जुड़ते जाइए, जल्दी से Class को ज्वाइन करते जाइए, जल्दी से Class को शेयर करते जाइए ताकि हम अपनी आज की Class को स्टार्ट कर सकें। Good morning to all of you. Vijay ji, Virendra ji नमस्ते, Mansi ji good morning, Amit ji, Rajni ji, Aradhana ji, Radhe Radhe Jamuna ji, good morning Sadhan ji, कैसे हैं आप सभी? जल्दी से Class को ज्वाइन कीजिए, जल्दी से Class को शेयर कीजिए ताकि हम अपनी आज की Class को स्टार्ट कर सकें। और बेसिकली आज की Class में हम liberty पार्ट टू पर चर्चा करने वाले हैं। Liberty पार्ट टू, जी हाँ, आपको पता है यूनिट नंबर वन के अंदर हमने अपना जो है यूनिट नंबर वन के अंदर पहला टॉपिक स्टार्ट करा था, that is liberty. Liberty का पहला पार्ट यानी कि फर्स्ट पार्ट हम लोग कवर कर चुके हैं। आज की Class में हम liberty का सेकंड पार्ट कवर करने वाले हैं। तो liberty का जो अभी तक हमने टॉपिक समझा था, क्या आप लोगों को सबको समझ आ गया है? एक बार अभी तक जितने भी हमने जितने भी कॉन्सेप्ट समझे हैं liberty के, क्या आप सभी को वो अच्छी तरीके से समझ आ गया है? तो एक बार कमेंट सेक्शन में यस लिख के भेजिए। फिर हम आज कुछ अन्य चर्चा, अन्य तथ्यों पर चर्चा करेंगे, अन्य मुद्दों पर, या कुछ जो अन्य अन्य अवधारणाएं हैं, जो कॉन्सेप्ट्स हैं फ्रीडम से रिलेटेड, उस पर हम चर्चा करेंगे। या विभिन्न विचारकों ने जो स्वतंत्रता पर अपने विचार दिए हैं, है ना, exam में किस किस के प्रश्न आ सकते हैं, किस किस के कोट्स आ सकते हैं, कौन कौन सी बुक्स इंपॉर्टेंट है वो आ सकती हैं, वो सारी चीज़ों पर भी हम चर्चा करेंगे। Good morning Kumkum ji, good morning. चलिए, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। Good morning Ankita ji, good morning. चलिए, सो आगे चलते हैं। <clears throat> थोड़ा सा हम लोग रिवीजन लेंगे, रिवीजन लेने के बाद अपना आज का कॉन्सेप्ट स्टार्ट करेंगे। लेकिन आगे चलने से पहले थोड़ा सा सेल्फ इंट्रोडक्शन आप लोगों को अपने बारे में देना चाहूंगा। Myself Vishal Arora, faculty of political science, इसके अलावा UGC NET JRF की प्रिपरेशन करवाता हूं, UGC NET JRF या फिर SET exam की, है ना। Political Science paper two के अंदर यदि आप बेहतरीन तरीके से प्रिपरेशन करना चाहते हैं, Political science paper two के अंदर यदि आप अपनी प्रिपरेशन को एक नेक्स्ट लेवल पर लेकर के जाना चाहते हैं, यदि आप किंग ऑफ पॉलिटिकल साइंस बनना चाहते हैं, तो हमारे साथ जुड़कर आप बिल्कुल सही प्लेटफॉर्म पर आए हैं। JRF Academy के इस प्लेटफॉर्म पर आपको पॉलिटिकल साइंस की इतनी बेहतरीन प्रिपरेशन करवाई जाएगी, इतनी डेप्थ में और इतनी बेहतरीन प्रिपरेशन आपको यहाँ पर करवाई जाएगी, जिससे आपका जेआरएफ तो क्लियर होगा ही, उसके अलावा आपकी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग और फैक्चुअल अंडरस्टैंड, फैक्चुअल जो इंफॉर्मेशन है वो भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर दी जाएगी। ठीक है, तो पॉलिटिकल साइंस की 10 की 10 यूनिट आपको यहाँ पर JRF Academy के इस चैनल पर, JRF Academy के इस चैनल पर हम लोग करवा रहे हैं 10 की 10 यूनिट, वो भी बिना किसी फी के, बिना किसी चार्जेस के। तो यहाँ पर हम यूट्यूब पे ही 10 की 10 यूनिट करवाने वाले हैं। तो सभी स्टूडेंट क्लास को जितना हो सके शेयर करेंगे ताकि, अ, जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठा सकें। ठीक है, इसके अलावा यदि आप में से कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया हो तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। रेगुलर अपडेट्स के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन जरूर करें, क्योंकि वहां पर आपको क्लास से संबंधित सारी अपडेट्स मिल जाएंगी, है ना। आपको जितने भी <clears throat> अपडेट्स हैं एग्जाम से संबंधित है या फिर एमसीक्यूज हैं, आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। लिबर्टी का कॉन्सेप्ट हम लोग कर रहे थे। लिबर्टी क्या होती है मैंने आपको समझा दिया था, है ना, बंधनों का अभाव। लिबर्टी मैंने बताया था दो प्रकार की होती है, एक Negative Liberty होती है, एक पॉजिटिव लिबर्टी होती है। भाई Negative Liberty और पॉजिटिव लिबर्टी को एक बार फटाफट से रिवाइज करते हैं, आप फिर आगे चलेंगे। ठीक है, <clears throat> Negative Liberty कहती है बंधनों का अभाव होना चाहिए, एब्सेंस ऑफ रिस्ट्रिक्शंस। लेकिन पॉजिटिव लिबर्टी कहती है उचित प्रतिबंध होने चाहिए। अब देखिए Negative Liberty, अब देखो Negative Liberty हमारे ऊपर किसी प्रकार का कोई बंधन नहीं लगाती, लेकिन सर आपने बहुत अच्छी तरीके से ये चीज देखी होगी, मनुष्य की जो क्षमताएं हैं वो अलग-अलग होती हैं। कोई बलवान होता है, कोई कमजोर होता है, कोई दिमागी रूप से बलवान है, कोई दिमागी रूप से कमजोर है। सबकी डिफरेंट एबिलिटीज होती हैं, भिन्न-भिन्न क्षमताएं होती हैं मनुष्य के अंदर। तो यहां पर एक कॉन्सेप्ट निकल करके आता है, अगर Negative Liberty लागू कर दी जाए, अगर Negative Liberty इंप्लीमेंट कर दी जाए, उससे क्या होगा? उससे सबको स्वतंत्र छोड़ दिया जाएगा, खुला छोड़ दिया जाएगा, जो व्यक्ति जो चाहे वो कर सकता है। ऐसे में राज्य को इस चीज से कोई मतलब नहीं है कि कौन उस स्वतंत्रता का उपभोग कर रहा है और कौन नहीं कर रहा, कौन समाज में ऊंचे स्तर पर है, कौन समाज में नीचे स्तर पर है, क्योंकि Negative Liberty में बिल्कुल ही बंधनों का अभाव होता है। अब ऐसी सिचुएशन में एक सिचुएशन क्रिएट होगी कि जो कमजोर व्यक्ति है उसका शोषण किया जाए। देखो शक्तिशाली व्यक्ति भी अपनी स्वतंत्रता का उपभोग कर रहा है और कमजोर व्यक्ति वो अपने हिसाब से अपनी स्वतंत्रता का उपयोग कर रहा है, लेकिन ऐसे में यदि प्रतिबंध नहीं है बंधनों का अभाव है तो पूरी संभावना है कि जो आपका शक्तिशाली मनुष्य है वो कमजोर मनुष्य का शोषण करे। तो नकारात्मक स्वतंत्रता में शोषण की संभावना पूरी है, बल्कि हो गई उसमें शोषण। तो फिर राज्य बीच में आता है और राज्य का एक कर्तव्य है कि वो कमजोर मनुष्य को सुरक्षा प्रदान करे ताकि वो भी अपनी स्वतंत्रता का उपयोग कर सके, और जो शक्तिशाली मनुष्य है उस पर प्रतिबंध लगाए और कमजोर मनुष्य को सुरक्षा प्रदान करे। तो प्रतिबंध किस पे लगाया जा रहा है यहां पर? उन लोगों पर जो शक्तिशाली हैं। और जैसे ही प्रतिबंध आ गया, क्योंकि ये प्रतिबंध उचित था ताकि वो दूसरों का शोषण ना करे, इसलिए यहां पर हम सकारात्मक स्वतंत्रता में उचित प्रतिबंध कहते हैं, है ना। सकारात्मक स्वतंत्रता में उचित प्रतिबंध लगाए जाते हैं, जबकि नकारात्मक स्वतंत्रता में कोई प्रतिबंध नहीं लगाए जाते। ये है नकारात्मक और सकारात्मक स्वतंत्रता का अंतर। उम्मीद करता हूं यहां तक का कॉन्सेप्ट एक बार आपने रिवाइज कर ही लिया होगा। ठीक है, मैंने मीनिंग बता दिया था आपको, मैंने परिभाषाएं बता दी थी, प्रोफेसर सीले क्या कहते हैं, मैकिन क्या कहते हैं, J.S. मिल के अनुसार लिबर्टी क्या है, ये सारी चीजें मैं आपको बता चुका हूं। फिर लियो स्ट्रॉस के अनुसार, है ना, अब्राहम लिंकन ने क्या डेफिनेशन दी है, इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बताया था। फिर हमने देखा था जॉन लॉक क्या कहते हैं स्वतंत्रता के ऊपर, है ना, स्वतंत्रता, संपत्ति और जीवन, इन तीन अधिकारों को नेचुरल राइट्स में रखते हैं जॉन लॉक। इसके बाद हमने J.S. मिल के व्यू तो देख ही लिए थे, है ना, कि J.S. मिल कितना आ, मजबूत पक्ष रखते हैं स्वतंत्रता का। फिर हमने हर्बर्ट स्पेंसर का पुलिस राज्य देख लिया था कि पुलिस राज्य को सपोर्ट करते हैं वो, ठीक है, केवल रक्षा करे राज्य, इससे ज्यादा कल्याण ना करे। हमने एडम स्मिथ और डेविड रिकार्डो जैसे अर्थशास्त्रियों का भी राज्य कैसा होना चाहिए, लेजिस्फेयर यानी कि अहस्तक्षेपवादी राज्य होना चाहिए, ये भी हमने देख लिया था। फिर हमने स्वतंत्रता के आयाम देखे, हमने स्वतंत्रता के आयाम देखे जिसमें हमने नागरिक स्वतंत्रता यानी कि सिविल लिबर्टी क्या होती है ये समझी। हमने समझा Political Liberty यानी कि राजनीतिक स्वतंत्रता क्या होती है, हमने समझा आर्थिक स्वतंत्रता क्या होती है, सामाजिक स्वतंत्रता क्या होती है, ये सारी चीजें हमने समझ लिया था। ठीक है, ये सारी चीजें हमने समझ लिया था, Negative Liberty, पॉजिटिव लिबर्टी समझ लिया था। फिर हमने देखे थे स्वतंत्रता पर बर्लिन के विचार, जी हाँ, आइजा बर्लिन के विचार हमने देखे थे, two concept of liberty, four essay on liberty, ये सब जो है बर्लिन की पुस्तकें हैं, मैंने आपको बताई थी, इंपॉर्टेंट है, है ना, ये रही two concept of liberty, four essays on liberty, ये दोनों पुस्तकें इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा हमने देखा था हेयक। अब ये स्वेच्छातंत्रवादी विचारक है, हेयक हो गए, बर्लिन हो गए, रॉबर्ट नोजिक हो गए और आपका मिल्टन फ्रीडमैन हो गए, ये स्वेच्छातंत्रवादी विचारक है। स्वेच्छातंत्रवाद क्या होता है ये भी मैं पिछली क्लास में एक्सप्लेन कर चुका हूं। इसको हम न्यू लिबरल भी कहते हैं, नव उदारवाद भी कहते हैं हमें, हम इसे स्वेच्छातंत्रवाद को। ठीक है जी, अब यहां से हमारा अगला सफर शुरू होगा। यहां से अब हम, हमने वहां तक पीछे तक कर लिया था, अब हमें यहां पॉजिटिव लिबर्टी से पॉजिटिव लिबर्टी से स्टार्ट करना है। अब देखिए चीजों को समझते हुए चलिएगा बेटा। अतिशासन का मतलब होता है जब शासन अपने, अपनी सीमा से बाहर निकले। एक तो शासन होता है, शासन आपके जीवन को सुलभ बनाने के लिए आता है। जब आपके जीवन में गवर्नमेंट ज्यादा ही हस्तक्षेप करने लगती है तो वो अतिशासन हो जाता है ना, किसी भी चीज की अति करना, इसलिए होता है अतिशासन का मतलब ओवर रूल, ठीक है। अब देखिए सकारात्मक स्वतंत्रता क्या होती है ये भी मैं आपको बता चुका हूं, इसमें आपको कोई डाउट नहीं होगा। जैसे मैंने आपको बताया था Negative Liberty में कौन कौन सपोर्टर है, बर्लिन हो गया, आइजा बर्लिन हो गए, मिल्टन फ्रीडमैन हो गए, रॉबर्ट नोजिक हो गए, हर्बर्ट स्पेंसर हो गए। अब ये सारे जो विचारक हैं ये Negative Liberty को सपोर्ट करते हैं, ठीक है। अब पॉजिटिव लिबर्टी को सपोर्ट करने वाले विचारकों का भी आपसे पूछा जा सकता है, आपको ना एक लिस्ट दी जा सकती है वहां पर नीचे ऑप्शन में, या फिर ऊपर आपको नाम दे देंगे Rousseau, Kant, Hegel, Green, Bosanquet, Barker, Laski इत्यादि इत्यादि। आपसे पूछेंगे ये निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, कौन सी स्वतंत्रता से संबंधित है। नीचे ऑप्शन में नकारात्मक दे रखा होगा, सकारात्मक दे रखा होगा, और भी सृजनात्मक स्वतंत्रता दे देंगे कंफ्यूज करने के लिए, और आपको जो है विकासात्मक, विकासोन्मुख स्वतंत्रता दे, दे देंगे। तो चार आपको ऑप्शन दे देंगे और आपसे पूछ लेंगे कि ये विचारक कौन सी स्वतंत्रता को मानते हैं। तो आपको क्या पता होना चाहिए, ये मानते हैं सकारात्मक स्वतंत्रता को। जैसे रूसो हो गए, रूसो ने अपने आप में स्वतंत्रता का बहुत ही खूबसूरत विश्लेषण प्रस्तुत करा है, बहुत ही इन्होंने एक ब्यूटीफुल एनालिसिस करा है स्वतंत्रता का, वो मैं आपको भी आगे बताऊंगा। इमैनुअल कांट मानवीय गरिमा के सबसे बड़े उन्नायक, हीगल हो गए, ग्रीन हो गए, बोसांके हो गए, अर्न्स्ट बाकर हो गए, लॉस्की हो गए, लियो स्ट्रॉस हो गए और मैकफरसन हो गए। ये सारे वे विचारक हैं जो मा-, मानते हैं कि स्वतंत्रता पर प्रतिबंध होना चाहिए। भाई स्वतंत्रता पर प्रतिबंध होना ही होना चाहिए, नहीं होगा तो फिर लोग उसका गलत यूज करेंगे, गलत उपयोग करेंगे, ठीक है। तो आपको लिस्ट बना लेनी है एक, जिसमें आपने देखना है, एक तरफ आप Negative Liberty के सपोर्टर्स लिख लेना, दूसरी तरफ पॉजिटिव लिबर्टी के सपोर्टर्स लिख लेना, और इनको याद करना है रिवीजन के माध्यम से। कोई चारा नहीं है, आप जब पढ़ोगे, जब चार पांच बारी आप पढ़ लोगे तो आपको खुद ब खुद याद होने लग जाएगा, है ना। तो घबराना नहीं है कि सर याद कैसे करेंगे, याद कैसे होगा। लिस्ट बना लो अपने नोट्स में, एक तरफ आपका जो है पॉजिटिव लिबर्टी, एक तरफ Negative Liberty के सपोर्टर, और दोनों को एक दिन में एक बार रिवाइज कर लो, अगले पांच दिन में आपको वो याद हो जाएंगे, अगले पांच दिन में आपको वो याद हो जाएंगे। अब यहां पर हम सबसे पहले रूसो की बात करेंगे बेटा। रूसो स्वतंत्रता के बारे में क्या कहते हैं? देखो रूसो कहते हैं कि हर व्यक्ति के अंदर दो प्रकार की स्वतंत्रता, दो प्रकार की इच्छाएं पाई जाती है। रूसो का concept of general will, Rousseau की सामान्य इच्छा समझ रहे हैं हम, रूसो की सामान्य इच्छा यानी कि जनरल विल, ये हम समझेंगे रूसो की सबसे पहले। अब देखो रूसो भाई क्या कहता है। रूसो कहता है हर व्यक्ति के अंदर दो इच्छाएं पाई जाती हैं। हमने कहा कौन सी? उन्होंने कहा एक तो तत्कालिक इच्छा पाई जाती है, तत्कालिक इच्छा जिससे जिसे रूसो ने एक्चुअल विल कहा। दूसरा रूसो ने कहा व्यक्ति के, उसी व्यक्ति के अंदर दूसरी इच्छा पाई जाती है जिसे उसने नाम दिया तात्विक इच्छा, इंग्लिश में बोले तो रियल विल। ठीक है सर, क्लियर है यहां तक। रूसो कहता है एक व्यक्ति के अंदर दो इच्छाएं पाई जाती हैं। भाई ये ये व्यक्ति है, है ना, मान लो ये एक व्यक्ति है, ठीक है, और इसके अंदर दो इच्छाएं पाई जाएंगी। एक कौन सी होगी? तत्कालिक इच्छा, दूसरी कौन सी होगी? तात्विक इच्छा, यानी कि रियल विल और एक्चुअल विल दोनों। अब एक्चुअल विल क्या है? जब व्यक्ति अपने स्वार्थ के लिए, तत्कालिक, देखो नाम समझ आ रहा नाम से, तत्कालिक यानी कि ऐसी इच्छा जिसमें हमारा तत्कालिक स्वार्थ हो, जिसमें हमारा तत्कालिक स्वार्थ हो, उसी समय के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए कोई हमारा स्वार्थ हो। अब जैसे जैसे हम ये सोच रहे हैं कि भाई <clears throat> एक काम करते हैं, आ, <clears throat> कुछ लग्जरी सी आइटम लेकर के आते हैं, है ना, एक काम करते हैं गाड़ी ले आते हैं, लेकिन गाड़ी आपको तत्कालिक इच्छा, आपकी तत्कालिक इच्छा है, वो आपको शॉर्ट टर्म के लिए प्लेजर देगी, ठीक है, और वो आपकी पर्सनल इच्छा है, उससे समाज का भला नहीं होगा। तो हर एक व्यक्ति के अंदर दो इच्छाएं होती है, एक तो अपने भले के लिए जिसको उसने तत्कालिक इच्छा बोला जो कि बहुत शॉर्ट टर्म होती है, दूसरा समाज के भले के लिए जिसे उसने रियल विल बोला। अब व्यक्ति के अंदर ये भी तो इच्छाएं होती है कि हम समाज का भला करें, भाई जब वो समाज के बारे में सोचता है तो पूरे समाज को लेकर के चलता है, है कि नहीं? तो जब पूरे समाज को लेकर के चलेगा तो वो उसकी तात्विक इच्छा होगी। अब आप बताओ कमेंट में कि व्यक्ति के अंदर तत्कालिक इच्छा होनी चाहिए यानी कि एक्चुअल विल होनी चाहिए या फिर रियल विल होनी चाहिए, जल्दी से कमेंट में बताओ। <clears throat> ठीक है, एक्चुअल विल, रियल विल। अब एक व्यक्ति ये हो गया, ठीक है, एक व्यक्ति हमने ये बना दिया भाई, एक व्यक्ति हमने ये बना दिया, इसके अंदर भी दो इच्छा है। ऐसे ही आप अलग अलग व्यक्ति बनाओ तो हर व्यक्ति के अंदर दो इच्छा है, तो हर व्यक्ति की हर व्यक्ति की रियल विल जब मिल जाती है, हर व्यक्ति की रियल विल जब मिल जाती है तब उसको जनरल विल कहते हैं। क्या बोलते हैं? General will. अब जनरल विल सभी के कल्याण की इच्छा नहीं है, जनरल विल ये नहीं कि ज्यादा लोग जिसको कह रहे हैं उसका कल्याण हो जाए, यानी कि ज्यादा लोग जिस बात को मान रहे हैं वो बात जनरल विल नहीं है, बल्कि जनरल विल है सभी के अंदर सभी के कल्याण की इच्छा को जनरल विल यहाँ कहा जा कहा जा रहा है। यानी कि भाई एक व्यक्ति के अंदर तात्विक इच्छा, दूसरे के अंदर तात्विक इच्छा, तीसरे के अंदर, चौथे के अंदर, ऐसे सारे व्यक्तियों की जो तात्विक इच्छा है जब हम उसको मिला देते हैं तब एक जनरल विल का निर्माण होता है, उसको जनरल विल बोलते हैं। तो तात्विक इच्छा सबकी एक जैसी होती है, समाज के कल्याण की इच्छा सबकी एक जैसी होती है, और एक्चुअल विल सबकी अलग अलग होती है। हो सकता है किसी के लिए गाड़ी हो, हो सकता है किसी के लिए मकान हो, हो सकता है किसी के लिए कुछ और हो, हो सकता है किसी के लिए अच्छा मोबाइल हो, हो सकता है किसी के लिए आईफोन हो, ये सबकी अलग अलग होगी। लेकिन जब हम रियल विल पे जाते हैं वो समुदाय के कल्याण की सब, इच्छा सब में एक जैसी पाई जाती है। अब रूसो कहता है स्वतंत्रता क्या है। अब आपको समझ आएगा रूसो कहता है स्वतंत्रता क्या है। जी बिल्कुल बबली जी करेक्ट, ठीक है। अब रूसो कहता है अपनी जर्नल विल, इसका पालन करना ही स्वतंत्रता है, इसका पालन करना ही स्वतंत्रता है। अपनी सामान्य इच्छा का पालन करना स्वतंत्रता है, तत्कालिक इच्छा का पालन करना स्वतंत्रता नहीं है। अब ऐसे में बहुत सारे व्यक्ति ऐसे भी तो हो सकते हैं कि भाई, बहुत सारे व्यक्ति ऐसे भी तो हो सकते हैं जो अपनी तात्विक इच्छा यानी कि समुदाय के कल्याण की इच्छा रियल विल को छोड़ करके एक्चुअल विल की तरफ ज्यादा चले जाए, जिन्हें अपना स्वार्थ ज्यादा दिखे और समुदाय के कल्याण से वो हट जाए, ऐसे भी हो सकते हैं, होते हैं ऐसे व्यक्ति, ठीक है। तो ऐसे व्यक्ति को, क्योंकि ये गलत मार्ग पर चल रहा है, अपनी तत्कालिक इच्छा की पूर्ति कर रहा है, तो इसे स्वतंत्र होने के लिए बाध्य किया जा सकता है। स्वतंत्र, ये रूसो का कथन है कि स्वतंत्र होने के लिए बाध्य किया जा सकता है। अब आप बोलोगे सर बाध्य किया जा सकता है, अब आप बोलोगे सर एक बार बताओ, अगर बाध्य ही कर रहा है तो फिर वो स्वतंत्रता कहाँ? तो अब रूसो, अब आपको पूरी कॉन्सेप्ट, पूरा कॉन्सेप्ट अब आपको समझ आया होगा कि भाई स्वतंत्र होने के लिए बाध्य क्यों किया जाएगा, क्योंकि व्यक्ति की स्वतंत्रता है जनरल विल में, यानी कि अपनी तात्विक इच्छा को समुदाय के कल्याण की, समुदाय के कल्याण में लगाने की। लेकिन वही व्यक्ति जब अपनी पर्सनल इच्छा, अपनी तात्विक इच्छा, अपने शॉर्ट टर्म के स्वार्थ को देख रहा है, तब वो हम मान सकते हैं कि वो गलत रास्ते पर चल रहा है। अब हम उसे बाध्य करके उसकी तात्विक इच्छा की ओर मोड़ देंगे, और इसलिए इसी अर्थ में और केवल इसी अर्थ में व्यक्ति को स्वतंत्र होने के लिए बाध्य किया जा सकता है ना। आज आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा कि क्यों रूसो ने ऐसा बोला कि व्यक्ति को स्वतंत्र होने के लिए बाध्य किया जा सकता है। बताओ क्लियर है? हंड्रेड परसेंट अगर क्लियर है फिर आगे चलते हैं। भाई क्लास को लाइक कर दो, जल्दी से लाइक कर दो, शेयर कर दो फटाफट से, देर नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी। क्लियर है यहां तक की कहानी? रूसो का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा।
ठीक है, अपनी तात्विक इच्छा, अपनी तात्विक, अबे भैया पेन कहाँ गया, ये रहा। अपनी तात्विक इच्छा रियल विल के अनुसार कार्य करना ही स्वतंत्रता है। ठीक है, ये बात यहां तक। अब आ जाओ हेरोल्ड लॉस्की, इनकी पुस्तक है हेरोल्ड लॉस्की की, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स, ईयर भी याद रखना, ईयर भी याद रखना, ठीक है। लॉस्की क्या कहते हैं? लॉस्की कहते हैं भाई स्वतंत्रता क्या है? स्वतंत्रता का मतलब है ऐसी दशाएं जिसमें मनुष्य अपना विकास कर सके, यानी कि ऐसी दशाएं जहां पर व्यक्ति को अपने विकास के सर्वोत्तम अवसर प्राप्त हो, यानी कि freedom means the availability of such condition in which best opportunity for human development is available. Human के डेवलपमेंट की बेस्ट से बेस्ट अपॉर्चुनिटी अवेलेबल हो, ऐसी कंडीशन को हम फ्रीडम कह सकते हैं। इसलिए स्वतंत्रता अधिकारों से उत्पन्न होगी हमेशा। अब देखो अधिकार क्यों, मान लो, मान लो मैंने आपको स्वतंत्रता दे दी, लेकिन आपको अधिकार नहीं दिए। भारत सरकार ने आपको स्वतंत्रता तो दी, लेकिन आर्टिकल 19 में आपको स्वतंत्रता का अधिकार ही नहीं दिया, तो आपकी स्वतंत्रता बिल्कुल बेकार है, क्योंकि जिस स्वतंत्रता की रक्षा ही नहीं हो रही वो स्वतंत्रता स्वतंत्रता हुई कैसे? तो स्वतंत्रता के लिए हमें अधिकार चाहिए, ठीक है, बिना अधिकारों के स्वतंत्रता नहीं हो सकती, ये बात कहते हैं लॉस्की। क्यों? क्योंकि सब जब हम पे अधिकार नहीं होगा तो यानी कि उसकी रक्षा नहीं होगी, और जब रक्षा नहीं होगी तो कोई भी व्यक्ति उस कानून को मानने के लिए बाध्य होगा ही नहीं। समझ रहे हो आप मेरी बात? जब अधिकार नहीं है, जब स्वतंत्रता का अधिकार नहीं है, आप मान लो आर्टिकल 19 नहीं है भारतीय संविधान में, तो अगर आपकी कोई स्वतंत्रता का हनन कर रहा है तो आप कोर्ट के पास या पुलिस के पास जाओगे क्या लेकर? जब पुलिस के पास आर्टिकल 19 नहीं होगा तो पुलिस कहेगी क्या कि हमारा रक्षा हमारे पे है ही नहीं, आप पे अधिकार ही नहीं है स्वतंत्रता की रक्षा का। तो अधिकार नहीं है तो वो स्वतंत्रता बेकार है ना, वो तो हनन हो रहा है तो हो रहा है, उसकी तो कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि अधिकार तो अपने आप में गारंटी बन जाते हैं स्वतंत्रता की, तो गारंटी नहीं है किसी चीज की तो फिर वो चीज बेकार है, क्योंकि उसको जब वो चीज उस पर हनन होता है, आपके, आपके स्वतंत्रता का हनन होता है, तो उसकी रक्षा के लिए आपको गारंटी चाहिए ही चाहिए राज्य की तरफ से, नहीं तो फिर ऐसी स्वतंत्रता का कोई महत्व नहीं है, कोई मतलब नहीं है। ठीक है, ये कहते हैं हेरोल्ड लॉस्की। फिर अमर्त्य सेन, अब अमर्त्य सेन का कंसेप्ट बड़ा प्यारा है। अब अमर्त्य सेन के कंसेप्ट को बहुत अच्छे से समझ लेना, बहुत ही प्यारा कंसेप्ट दिया, आपको पता है एक भारतीय, भारतीय अर्थशास्त्री हैं, है ना, अमर्त्य सेन को आप अच्छी तरीके से जानते होंगे, वेलफेयर इकोनॉमिक्स से संबंधित है ये।
ठीक है, अब देखो अमर्त्य सेन बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं आप, इनकी एक पुस्तक है डेवलपमेंट एज फ्रीडम, याद कर लेना, डेट के साथ याद होनी चाहिए, है ना, डेट के साथ याद होनी चाहिए। डेवलपमेंट एज फ्रीडम, अमर्त्य सेन की जितनी पुस्तक है ज्यादा से ज्यादा उसको याद कर लेना ताकि आपको आसानी हो जाए। इनकी जो बुक है वो पूछी जाती है। अब इन्होंने स्वतंत्रता का एक अलग ही रूप बता दिया। ऐसा क्या रूप बता दिया सर? अब देखो ये क्या कहते हैं, स्वतंत्रता विकास उन्मुख होनी चाहिए। इनका जो कॉन्सेप्ट है उसको हम डेवलपमेंट ओरिएंटेड फ्रीडम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डेवलपमेंट, देखो डेवलपमेंट एज फ्रीडम, इसी बुक के अंदर इन्होंने डेवलपमेंट ओरिएंटेड फ्रीडम का कॉन्सेप्ट दिया। विकास उन्मुख विकास, स्वतंत्रता, विकास उन्मुख स्वतंत्रता, विकास उन्मुख स्वतंत्रता। नाम से पता चल रहा होगा ऐसी स्वतंत्रता जो मानव का विकास करे। कैसे सर? इन्होंने एक पुस्तक लिखी मार्था नुसबाम के साथ मिलकर, जिसका नाम है क्वालिटी ऑफ लाइफ। आगे वैसे दे रखी है, मैं यहां भी लिख देता हूं, क्वालिटी ऑफ लाइफ पुस्तक अमर्त्य सेन और मार्था नुसबॉम ने लिखी। इसके अंदर अमर्त्य सेन ने बताया कि भाई डेवलपमेंट होना चाहिए, फ्रीडम होनी चाहिए डेवलपमेंट के रूप में, डेवलपमेंट के रूप में यानी कि मान लो हमें समाज में कुछ वस्तुओं का और कुछ लाभों का वितरण करना है, ठीक है सर, हमें समाज के अंदर वस्तुओं और लाभों का वितरण करना है, तो वो जो वितरण होगा, वो जो डिस्ट्रीब्यूशन है, हमारे जो हमारे जो रिसोर्सेस हैं या हमारे जो प्रॉफिट्स हैं उनको हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो उनका डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए ह्यूमन कैपेबिलिटीज के अनुसार, मानव की क्षमता के अनुसार, है ना, मानव की क्षमता के अनुसार। नहीं समझ आया जाने दो, छोड़ो। अब और लाइव एग्जांपल समझो। मान लो कोई व्यक्ति है जो फिजिकली डिसेबल है, मान लो किसी एक व्यक्ति का एक पैर नहीं है, इसको हम इस प्रकार से समझ समझ सकते हैं। देखो अमर्त्य सेन कहते हैं कि हर एक व्यक्ति, हर एक व्यक्ति इस तरीके का विकास करे, इस तरीके से काम करे कि उससे हमारे देश का विकास हो। ठीक है भाई, आप जो काम कर रहे हैं, हम जो काम कर रहे हैं, ऐसे अनेक व्यक्ति जो काम कर रहे हैं, उन्हें इस प्रकार से काम करना चाहिए कि उनका विकास देश के विकास में सहायक हो। भाई अगर हमारा विकास हो रहा है तो हमारे देश का विकास हो रहा है, समझ रहे हो मेरी बात? अगर हमारा आपका सबका विकास होगा तो जाहिर सी बात है देश का विकास होगा। तो हर एक व्यक्ति को अपने अपने हिसाब से देश के विकास में योगदान देना है और उस योगदान देने के बदले उस व्यक्ति को उसका उचित जो हिस्सा है, दे भाई सीधी बात है, देश का विकास होगा तो उस देश के विकास का जो उचित हिस्सा है वो हमें मिलेगा। अब मान लो एक कोई अपंग व्यक्ति है, मान लो किसी व्यक्ति का एक पैर नहीं है, अब उसका पैर नहीं है तो हम उसे ये नहीं बोल बोल सकते या फिर हम हमें ये नहीं मानना चाहिए कि वो जो व्यक्ति है वो किसी काम का नहीं है। अमर्त्य सेन कहते हैं इस बात पर कि उस व्यक्ति में बची हुई क्षमताएं क्या है। मान लो एक व्यक्ति था, उसके साथ कोई एक्सीडेंट हुआ और उसका एक पैर गवा दिया उसने। अब वो वो का, अब वो आम आदमी की तरह तो काम नहीं कर सकता, लेकिन अब देखो कि वो किस तरीके से देश के डेवलपमेंट में हेल्प कर सकता है। जैसे जैसे सर उसको किसी सरकारी कार्यालय में बैठकर काम करने का हम अवसर दे सकते हैं और वो बैठ के काम करेगा तो जाहिर है कि वो काम कर सकता है। लेकिन अब उसकी क्षमताएं बदल गई हैं, क्योंकि पहले उसमें क्षमता थी कि भागा दौड़ी वाला काम वो कर लेता था, अब क्योंकि उसका एक पैर नहीं है वो भागा दौड़ी वाला काम नहीं कर सकता, अब उसको बैठ के काम देना। अब उस व्यक्ति को हम ऐसी परिस्थितियां उपलब्ध कराएंगे जिसमें वो ये ना सोचे भाई अब एक व्यक्ति का पैर नहीं है और उसको आ, हमने अकेला छोड़ दिया, तो जाहिर सी बात है वो व्यक्ति आत्मनिर्भर नहीं बन पाएगा, वो व्यक्ति अपने आप को आत्मसम्मान की नजरों से नहीं देख पाएगा। इसी चीज के लिए अमर्त्य सेन कहते हैं जिस व्यक्ति की जैसी क्षमताएं हैं उससे उस हिसाब से काम लो ताकि देश का डेवलपमेंट हो। तो अगर जिस व्यक्ति का पैर नहीं है, आप गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, उसे एक ऐसा वाहन प्रोवाइड कर दे कि सरकारी कार्यालय तक आसानी से आ जा सके, क्योंकि पैर से नहीं चला सकता तो ऐसा कोई वाहन हो जिसे वो हाथ से चला सकता हो, हाथ की मदद से चला सकता हो, सरकारी कार्यालय तक पहुंच जाएगा। अब अब सरकार ने क्या करा, सरकार ने उसकी एबिलिटी को बूस्ट कर दिया, उसको बढ़ा दिया, जो एबिलिटी की कम हुई थी उसकी दूसरी एबिलिटी में बदल दिया, अब वो दूसरी तरीके से राष्ट्र के विकास में योगदान दे रहा है। तो ऐसे विकास उन्मुख स्वतंत्रता होनी चाहिए। दूसरी बात दूसरी बात अमर्त्य सेन ये भी कहते हैं कि अब तक जो है बहुत विकास हुआ है, समाज में बहुत विकास हुआ है, लोकतंत्र को यूनिवर्सली एक्सेप्ट कर लिया गया, पहले राजतंत्र होता था, अब पूरे विश्व ने लोकतंत्र को अपना लिया है, पूरे विश्व में मानव अधिकारों को मान्यता मिल गई है, पूरे विश्व में <clears throat> ग्लोबलाइजेशन हो रहा है, तो डेवलपमेंट तो हुई है बहुत ज्यादा, लेकिन आज भी विश्व में ऐसे बहुत है, लाखों करोड़ों लोग हैं जिनको दो वक्त की रोटी नहीं नसीब हो रही। तो हालांकि उनके लिए कोई भी राजनीतिक बाध्यता नहीं है, हालांकि वो बहुत गरीब है, ठीक है, तो पूरे विश्व में मानव जाति का एक बहुत विशाल हिस्सा आज भी ऐसा है जिसके पास कोई ज्ञान नहीं है, जिसके पास कोई धन संपदा नहीं है, जिसके पास कोई सुख नहीं है। हालांकि ये कानूनी रूप से किसी के भी दास नहीं है, लेकिन सर ये ऐसी स्थितियों में रहते हैं जहां पर स्वतंत्रता का नामो निशान नहीं है। तो गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, उनके विकास में योगदान दें, उनके विकास में योगदान दें, तब वो भी लोग देश के विकास में योगदान देंगे। ठीक है, तो इस तरीके से हम डेवलपमेंट कर सकते हैं, डेवलपमेंट के रूप में हम फ्रीडम को प्रमोट कर सकते हैं। बताओ क्लियर, अमर्त्य सेन का विचार क्लियर?
अमर्त्य सेन का विचार क्लियर? ठीक है, एक तो मानव की क्षमताओं को बढ़ाओ, जिसकी जैसी क्षमता है वैसे काम लेकर उसको देश में डेवलपमेंट में उसका आप हिस्सा लो। दूसरा, जो लोग स्वतंत्रता का यूज नहीं कर पा रहे हैं, जो बहुत ज्यादा गरीब हैं, जिनको ज्ञान नहीं है, उनका भला करो ताकि वो लोग भी स्वतंत्रता ले सके, वही सच्ची स्वतंत्रता है। ठीक है। फिर एक विचारक आते हैं चार्ल्स टेलर। भाई इनका कंसेप्ट भी बड़ा फैबलेस है, इसको हम अभी आगे समझेंगे, आगे इनका कॉन्सेप्ट है तो इसको हम अभी आगे समझेंगे चार्ल्स टेलर के। भाई सभी स्टूडेंट का यस आ जाए, सभी स्टूडेंट का यस आ जाए, और लाइक अगर नहीं करा है तो लाइक कर दो फटाफट से, ठीक है। और ये जो स्टूडेंट बार बार क्लास में आ रहे हैं जा रहे हैं, भैया एक जगह टिक कर बैठ जाओ, फिर कहोगे सर हमारा नेट नहीं निकला, हमारा जेआरएफ नहीं निकला। एक जगह टिक के थोड़ा सा बैठ जाओ, थोड़े से पेशेंस रखा करो क्लास में, बार बार आना जाना आना जाना मत लगाओ। इस समय फोन वोन सारे आप थोड़े से दूर रखो अपने से, खाली क्लास ही रखो, है ना, फ्लाइट मोड पे डाल दो ताकि दिक्कत ना हो। तो बार बार क्लास डिस्टर्ब होती है क्लास के टाइम पर, और कोई काम मत करा करो, नहीं तो फिर वही है कि क्लास देख रहे हो ना नहीं देख रहे हो, फायदा ही नहीं उसका, कोई कंसेप्ट छूट गया तो कोई फायदा नहीं क्लास देखने का, ठीक है। चलिए ठीक है, अब मैकफरसन, सी वी मैकफरसन सकारात्मक स्वतंत्रता के सपोर्टर हैं और इनकी स्वतंत्रता को हम रचनात्मक स्वतंत्रता यानी कि क्रिएटिव फ्रीडम कहते हैं। अब ये भी याद रखना है मैकफरसन। देखो मैकफरसन क्या कहते हैं, मैकफरसन विचार देते हैं, मैकफरसन विचार देते हैं भाई क्रिएटिव फ्रीडम का। अब आपसे कॉन्सेप्ट क्वेश्चन कहां से बनेगा कि क्रिएटिव फ्रीडम से निम्नलिखित में से कौन सा विचारक संबंधित है, क्रिएटिव फ्रीडम से कौन सा विचारक संबंधित है, तो ये है सीवी मैकफरसन, सीवी मैकफरसन। अब ये क्या कहते हैं, देखो हालांकि उतना डिटेल में आपको जाने की कोई उतनी आवश्यकता नहीं, लेकिन मैं आपको फिर भी समझाऊंगा। ये पूंजीवाद को क्रिटिसाइज करते हैं और कहते हैं कि पूंजीवादी समाज में ना व्यक्ति अपनी क्षमताओं से काम नहीं ले सकता। क्यों सर? देखो कहते हैं पूंजीवाद, पूंजीवादी समाज के अंदर जो कामगार, कामगार वर्ग है उनका एक बहुत बड़ा हिस्सा अपनी सृजनात्मक शक्ति, क्रिएटिव पावर क्या होती है भाई, नए नए विचार आए हमारे, है ना, हम नई स्व, अपनी स्वतंत्रता का उपयोग करें, अपने अनुसार काम करें। तो पूंजीवादी समाज में ये जो हमारी सृजनात्मक शक्ति होती है, क्रिएटिव पावर होती है, ये ठप हो जाती है।
और ये ठप हो जाती है। तो एक कोट करते हैं, एक कोट देते हैं सीवी मैकफरसन कि किसी घोड़े या मशीन की जब हम बात करते हैं या किसी मशीन की परिभाषा देंगे तो आप कोई मोबाइल खरीदने गए, कोई मशीन खरीदने गए, तो आप सबसे पहले क्या पूछते हो, इसका काम क्या है, फंक्शन क्या है, कितने कितने फीचर है इसमें, यही पूछते हो। लेकिन कभी मनुष्य से मिलकर आप ये पूछते हो कि आपके फीचर क्या है, है ना, आप कितना काम कर सकते हो बताओ। आप कभी मनुष्य की वैल्यू लगाते हो? नहीं लगाते, क्योंकि मनुष्य है अमूल्य, मशीन की और घोड़े की वैल्यू लगती है। ठीक है, तो घोड़ा और मशीन की शक्ति की परिभाषा क्या होती है कि वो कितना काम कर सकती है। अब चाहे उस मशीन से काम ले या ना ले, वो बात की बात है, लेकिन वो आप यही पूछोगे कि ये मशीन कितनी देर काम कर सकती है, कितना चल सकती है। जब भी आप इलेक्ट्रिक स्कूटी लेने जाओगे तो आप पूछोगे कि कितने किलोमीटर चल सकती है, ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम कितने किलोमीटर चल सकती है, तो आपको बताया जाएगा कि भैया एक बार फुल चार्ज कर लो 2000 किलोमीटर चलेगी, है ना, पूरे पूरी लाइफ टाइम चार्ज करने की जरूरत नहीं है, इतना काम कर सकती है ना, आपको बताया जाएगा ऐसे, है ना। तो <clears throat> लेकिन मनुष्य तभी मनुष्य होगा जब वो अपनी सृजनात्मक शक्ति का यूज कर सकता है। लेकिन पूंजीवादी व्यवस्था में उसकी सृजनात्मक शक्ति क्षीण हो जाती है, खत्म हो जाती है, इसलिए ये क्रिएटिव फ्रीडम का नाम देते हैं कि पूंजीवादी व्यवस्था में व्यक्ति की जो क्रिएटिव फ्रीडम होती है वो खत्म हो जाती है और इसी को बढ़ाना है। ठीक है, तो ये कहते हैं सीवी मैकफरसन। ठीक है सर, मैकफरसन के अनुसार सकारात्मक स्वतंत्रता एक पूर्ण मानव के रूप में काम करने की स्वतंत्रता है। तो पूर्ण मानव के रूप में हम केवल और केवल सकारात्मक स्वतंत्रता के रूप में ही हम एक मानव के व्यक्तित्व का पूर्ण विकास कर पाएंगे, जिसमें मानव अपने विकास करने की शक्ति को और ज्यादा बढ़ा पाएगा। ठीक है, अब हीगल क्या कहते हैं? हीगल कहते हैं राज्य की आज्ञा का पालन करना स्वतंत्रता है। अब हीगल का सुन लो भाई, हीगल क्या कहते हैं? हीगल देखो ये कहते हैं, हीगल हीगल जर्मनी के एक विचारक थे, जर्मनी के एक विचारक थे। जैसे इटली के मैकियावेली थे, मैकियावेली इटली को मजबूत करना चाहते थे, सिमिलरली हीगल जर्मनी को मजबूत करना चाहते थे। अब जो विचारक राज्य को ज्यादा महत्व दे रहा है ना, वो समझ लेना सकारात्मक स्वतंत्रता की बात कर रहा है, क्योंकि राज्य प्रतिबंध लगाएगा ही लगाएगा। अब ये कहते हैं राज्य धरती पर ईश्वर का अवतार है, या राज्य धरती पर ईश्वर की शोभा यात्रा है। तो राज्य की तुलना किससे कर रहे हैं? ईश्वर से कर रहे हैं। और जो ईश्वर है, ईश्वर अपने आप में सर्वगुण संपन्न है, सब लोगों को ईश्वर की आज्ञा का पालन करना पड़ेगा, करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? तो जब राज्य ही ईश्वर मान लिया हीगल ने, तो राज्य की आज्ञा का पालन आप करोगे ही करोगे। तो राज्य की आज्ञा का पालन करना ही स्वतंत्रता है अकॉर्डिंग टू हीगल। इस चीज को याद रखना, आपसे पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से किस विचारक ने यह बात कही है कि राज्य की आज्ञा का पालन करना स्वतंत्रता है, किस विचारक ने कही है कि राज्य धरती पर ईश्वर की शोभा यात्रा है, तो वो है हीगल। ठीक है सर, नेक्स्ट चलते हैं, देखो बहुत सारे विचारक हैं, बहुत सारे विचारक हैं और ये आपको आसानी से याद हो जाएंगे, इनको देख के घबराना मत, सर किसने क्या क्या कहा है हम कैसे याद रखेंगे, है ना, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स आप में से होंगे जिन्हें कंफ्यूजन हो जाएगी, सर ठीक है आप समझा रहे हो, समझ तो आ रहा है कि इसने ग्रीन ने क्या कह दिया है, J.S. मिल ने क्या कह दिया, पर अभी हम भूल जाएंगे। तो इसका एक इलाज बताता हूँ, क्योंकि देखो याद तो रखने, याद तो रखने, यहाँ पर आप समझ भी रहे हो, फिर आप थोड़ी देर बाद भूल जाओगे। इसका इलाज देखो, इसका इलाज ये है कि आप शॉर्ट नोट्स बनाओ। अब इनके अंदर आप डिफरेंस करो कि इसमें क्या डिफरेंस है इस वाले विचारक में, मान लो J.S. मिल में क्या डिफरेंस, क्या बोला स्वतंत्रता को लेकर, फिर उसके नीचे दूसरे विचारक का लिखो कि मैकफरसन ने क्या बोला, फिर तीसरे विचारक का लिखो। तो जब आप ऐसे नोट्स बनाओगे, और नोट्स बनाने से भी कुछ नहीं होगा, उसको रोज रिवाइज करोगे, उसको डेली देखोगे पांच सात दिन तक, फिर थोड़े दिन छोड़कर फिर हफ्ते में एक बार देखो, फिर दो हफ्ते में पंद्रह दिन में एक बार उस नोट्स पर नजर मारो। तो पंद्रह पंद्रह दिन में जब आप नोट्स पर नजर मारते रहोगे तो आपको ऑटोमेटिकली सारी चीजें याद हो जाएंगी, ऑटोमेटिकली आप डिफरेंस कर पाओगे। ट्रस्ट मी, ये तरीका यूज करके देखो, मेरा खुद का ये तरीका था जिससे मैंने भी इन सब चीजों में डिफरेंस मैं भी कर पाया। ठीक है, तो <clears throat> कंफ्यूजन होती है स्टार्टिंग में, बट याद सारी चीजें ऑटोमेटिकली हो जाएंगी जब आप रिवीजन करते हो। अब नेक्स्ट विचारक आता है टी एच ग्रीन। अब टी एच ग्रीन <clears throat> बड़ा ही ऐसा विचारक था, मतलब सकारात्मक स्वतंत्रता को तो प्रमोट करता ही है, ठीक है, उदारवाद का सबसे सफल संशोधन J.S. मिल ने कर दिया, ये बात <clears throat> ग्रीन ने कही। एक सेकेंड, उदारवाद का आदर्शवाद में सबसे सफल संशोधन टी एच ग्रीन ने कहा, टी एच ग्रीन ने कर दिया। हाँ, उदारवाद का सबसे सफल संशोधन टी एच ग्रीन ने किया आदर्शवाद के अंदर। ग्रीन स्वतंत्रता को एक्सप्लेन करते हुए क्या कहता है, स्वतंत्रता क्या है, फ्रीडम क्या है। Freedom is the name of those activities which are suitable for doing and enjoying and which can be shared with other in society. अर्थात स्वतंत्रता वो कार्य नहीं है जो जिसको हर कोई कर सकता हो, तो स्वतंत्रता उन कार्यों को करने और भोगने का नाम है जो कार्य करने और भोगने योग्य हो। Freedom is the name of those activities which are suitable for doing and enjoying. यानी कि हर काम करना स्वतंत्रता नहीं है। अकॉर्डिंग टू इसका टी एच ग्रीन का भाई दारू बहुत पीता था, तो वहीं से थोड़ी सी एनर्जी मिली कि भाई व्यक्ति का काम दारू पीना नहीं है, व्यक्ति का काम जुआ खेलना नहीं है, व्यक्ति की स्वतंत्रता जुआ खेलने में नहीं है, है ना। आप कहो कि सर हम तो जुआ खेलेंगे, हमारी स्वतंत्रता है, तो वो आपकी स्वतंत्रता नहीं है, क्योंकि टी एच ग्रीन के अनुसार वो काम करा जा सकता है, स्वतंत्रता वो है जिन कामों को, जो काम करने और भोगने योग्य हो। शराब पीने योग्य नहीं है, जुआ खेलने योग्य नहीं, काम खेलने योग्य काम नहीं है, जुआ खेलने के लिए ये कोई योग्य काम नहीं है। हाँ, यदि आप कह रहे हो कि सर पढ़ाई करनी है तो पढ़ाई करने योग्य काम है, ठीक है। तो ये भी आपको यहां से क्या पता चल रहा है, यहां से आप कंक्लूजन क्या निकल रहा है कि टी एच ग्रीन भी पॉजिटिव लिबर्टी के सपोर्टर है। क्यों? क्योंकि जो व्यक्ति कह रहा है कि करने योग्य काम, करने योग्य काम होगा तो यानी कि ना करने योग्य काम नहीं होगा, और जब कह रहा है कि ना करने योग्य काम नहीं होगा तो उस पर प्रतिबंध लगा रहा है, और जहां प्रतिबंध आ गया तो वो उचित प्रतिबंध लगा रहा है, और उचित प्रतिबंध यही तो सकारात्मक स्वतंत्रता का सार है। तो स्वतंत्रता ऐसे कामों को करने और भोगने का नाम है जिनको हम जो भोगने और करने योग्य हो। इस चीज को याद रखिएगा, टी एच ग्रीन की स्टेटमेंट है, सीधा आपसे पूछी जा सकती है, ठीक है। अब इसके बाद 1941 में अटलांटिक चार्टर रिलीज होता है। अटलांटिक चार्टर क्या है? <clears throat> अमेरिका के राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल 1941 में मिलते हैं और एक अटलांटिक चार्टर, एक संयुक्त घोषणा पत्र जारी करते हैं, एक बयान जारी करते हैं, जिसके अंदर वो युद्ध के बाद होने, युद्ध के बाद उनके क्या कदम होने वाले हैं उसकी बात करते हैं। एक चार्टर था बेसिकली, एक संयुक्त बयान था, किसका? फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट का और विंस्टन चर्चिल का, जो युद्ध के बाद, यानी कि आपका उस समय दूसरा विश्व युद्ध चल रहा है, दूसरे विश्व युद्ध के बाद आगे का क्या प्लान है वो उन सारी चीजों पर चर्चा करते हैं, और यहीं से आगे फिर संयुक्त राष्ट्र की के निर्माण की भी शुरुआत हो जाती है, यूएनओ के निर्माण की भी यहीं से शुरुआत हो जाती है। अब इस चार्टर के अंदर अमेरिका के राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट चार स्वतंत्रताओं के बारे में जिक्र करते हैं। ये क्वेश्चन पीवाईक्यू है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2019 में ये सीधा सीधा क्वेश्चन आया था कि निम्नलिखित में से अमेरिकी राष्ट्रपति ने अटलांटिक चार्टर के अंदर किस स्वतंत्रता का उपयोग, कौन सी स्वतंत्रता का उपयोग नहीं करा। तो चार प्रकार की स्वतंत्रता बताई, याद कर लेना। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, फ्रीडम ऑफ स्पीच, यानी कि आपके मन में कोई बात आ रही है आप उसको अभिव्यक्त कर सकते हो, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। उपासना की स्वतंत्रता, आप अपने धर्म का, धर्म की उपासना कर सकते हो, मान सकते हो किसी धर्म को, फ्रीडम ऑफ वर्शिप। भय से स्वतंत्रता, यानी कि आपको कोई डर नहीं होना चाहिए, फ्रीडम फ्रॉम फियर। अभाव की स्वतंत्रता, फ्रीडम फ्रॉम वांट। वहां पर एक ऑप्शन दे रखा था गरीबी से स्वतंत्रता, तो वो वो गलत था। इन चार स्वतंत्रताओं का जिक्र अटलांटिक चार्टर में करा है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, उपासना, भय, अभाव, ठीक है। Speech, worship, freedom, want, S W F W, ठीक है, ऐसे आप याद कर सकते हो, स्पीच, वर्शिप, फियर और वांट, एस डब्ल्यू एफ डब्ल्यू, है ना। या आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ और एस फिर कर लो, है ना, W W F S, worship, worship, want और आपका जो हो गया फियर और हो गया आपका स्पीच, तो याद रखना इसको।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट आगे चल रहे हैं। अब थोड़ा सा जान लेते हैं मार्क्सवादी क्या बोलते हैं स्वतंत्रता के ऊपर। अब देखो मार्क्सवादी क्या कहते हैं, मार्क्सवादी सीधी बात है, मार्क्सवाद कहता है कि स्वतंत्रता का मतलब है व्यवस्थाओं का अंत, क्योंकि व्यवस्थाएं होती है मानव जीवन में। अब आपको पता है मार्क्सवाद की बात हो रही है तो भाई आर्थिक व्यवस्था की तो बात होगी ही होगी, क्योंकि मार्क्सवाद आर्थिक मुद्दों पर बात ना करे तो फिर वो मार्क्सवाद कहां से हो गया, फिर वो मार्क्सवाद नहीं है, है ना। तो मार्क्सवाद क्या बोलता है, मार्क्सवाद मानव मुक्ति के बारे में बात करता है कि स्वतंत्रता का अर्थ है व्यवस्थाओं का अंत। 1844 में एक कार्ल मार्क्स की एक, मैं कहूंगा मैन्युस्क्रिप्ट थी, एक पांडुलिपि थी, है ना, जिसको हम बोलते हैं 1844 की पांडुलिपियां, economic and philosophical manuscripts of 1844। इसके अंदर कार्ल मार्क्स बताता है स्वतंत्रता का अर्थ और कहता है स्वतंत्रता का मतलब होता है एंड ऑफ नेसेसिटी, व्यवस्थाओं का अभाव, व्यवस्थाओं का अंत। ठीक है, अब देखिए आपको पता है कार्ल मार्क्स समाज को दो वर्गों में बांट देता है, है ना। कहता है पूंजीवाद के अंदर जो सबसे बड़ा प्रतिबंध है स्वतंत्रता पर वो आर्थिक कारणों से लगता है, क्योंकि व्यक्ति के पास आर्थिक व्यवस्था होती है, जो मजदूर है वो विवश है उस फैक्ट्री में काम करने के लिए, कम मजदूरी पर काम करने के लिए, तो यही उसकी व्यवस्था है और स्वतंत्रता केवल और केवल साम्यवादी समाज में ही मिलेगी। ठीक है, राजनीतिक और नागरिक रूप से तो वो हो सकता है उसको स्वतंत्रता मिल रही हो, लेकिन वो स्वतंत्रता एक्चुअल नहीं है। उत्पादन के साधनों पर, आर्थिक संसाधन पर मुट्ठी भर लोगों का अधिकार है, और जब तक ये अधिकार मुट्ठी भर लोगों का है तब तक एक मजदूर को कभी भी स्वतंत्रता नहीं मिलेगी। तो स्वतंत्रता मजबूर, मजदूर, मजदूर को कब मिलेगी? जब उत्पादन के साधनों का सामाजिक स्वामित्व हो जाए। ठीक है, अब सकारात्मक और नकारात्मक स्वतंत्रता में विभाजन नहीं करता, लेकिन अगर एक को चुनना हो तो सकारात्मक स्वतंत्रता। No division into positive and negative freedom, but if, uh, if one has to choose then positive freedom. अब देखो नेगेटिव और पॉजिटिव लिबर्टी को मानते नहीं है मार्क्सवादी, लेकिन कहते हैं, अब देखो इनके अनुसार स्वतंत्रता कहाँ है? जब साम्यवादी समाज आ जाएगा, जब आपका <clears throat> जब आपका समाजवादी समाज आएगा तो उसमें भी तो एक पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी बांध रही है ना, कम्युनिस्ट पार्टी नियंत्रण कर रही है ना, तो जब वो नियंत्रण कर रही है तो वो प्रतिबंध लगा रही है, तो प्रतिबंध लग गया तो पॉजिटिव लिबर्टी की ओर मुड़ जाता है बंदा। ठीक है, फिर आते हैं नव मार्क्सवादी हर्बर्ट मर्क्यूज। हर्बर्ट मर्क्यूज जिनको हम न्यू, जो न्यू मार्क्सिस्ट हैं, नव मार्क्सवादी। अब इनका विचार बड़ा, इनका जो विचार है वो बड़ा ही अपने आप में एक ऐसी मिसाल प्रस्तुत करता है जो कि आज के समय में भी बहुत ज्यादा संबंधित है। अब देखिए हर्बर्ट मर्क्यूज क्या कहते हैं, हर्बर्ट मर्क्यूज कहते हैं भाई देखो एक पुस्तक लिखते हैं, उसके अंदर ये बताते हैं, इस पुस्तक का नाम है one dimensional man, one one डायमेंशनल मैन। इस पुस्तक के अंदर ये लिखते हैं कि जो पूंजीवादी व्यवस्था है ना, अब क्योंकि ना मार्क्सवादी है तो ये भी पूंजीवाद का तो विरोध करेंगे ही करेंगे। कहते हैं पूंजीवादी व्यवस्था के अंदर पूंजीवाद ने ऐसा खेल रच दिया है जिससे मनुष्य को, मनुष्य की भौतिक स्वतंत्रता ही सब कुछ हो गई है उसके लिए। अब देखो थोड़ा सा और डेप्थ में जाएंगे। <clears throat> इन्होंने कहा पूंजीवादी व्यवस्था के अंदर मनुष्य का बहुआयामी व्यक्तित्व खत्म हो गया। बहुआयामी व्यक्तित्व, देखो पूंजीवाद के अंदर क्या होता है, पूंजीवाद के अंदर क्या होता है बेटा, उपभोक्तावादी संस्कृति को बढ़ावा दिया जाता है। उपभोक्ता, अब उप-, उपभोक्तावादी संस्कृति का मतलब क्या है भाई, आज व्यक्ति भोग विलास की जिंदगी जी रहा है कि नहीं जी रहा, भोग विलास की जिंदगी ही अपना उद्देश्य मानता है। ज्यादा से ज्यादा चीजें जरू-, जरूरी चीजें नहीं है वो, लेकिन फिर भी हमारी आर्टिफिशियल आवश्यकताएं पैदा करी जा रही है, कृत्रिम आवश्यकताएं पैदा करी जा रही हैं, है ना। आज व्यक्ति को फोन चाहिए, व्यक्ति को आईफोन चाहिए, व्यक्ति को एक गाड़ी चाहिए बढ़िया सी, एक बढ़िया सा मतलब लग्जरी, लग्जरियस लाइफ चाहिए, है ना, एक चमक धमक वाली जिंदगी चाहिए उसको। तो पूंजीवाद तो इसी को बढ़ावा देता है ना, ताकि पैसा है, अर्थव्यवस्था बढ़े। तो इसमें होता क्या है, इसमें होता क्या है, मनुष्य का एक ही आयाम रह गया, और वो क्या आयाम है, मनुष्य का आयाम ये रह गया है कि बस वो अपनी भौतिक इच्छाओं की पूर्ति करे, और वो भौतिक इच्छा एकदम तुच्छ होती है, है ना, अपनी भौतिक इच्छाओं की पूर्ति के लिए ही मनुष्य लग जाता है। जबकि मनुष्य की और भी इच्छाएं होती हैं, मनुष्य के अंदर सृजनात्मक शक्ति भी होती है, तो वो उसको पूरा नहीं कर पाता। एक बहुआयामी मनुष्य, मल्टी डायमेंशनल मैन, एक वन डायमेंशनल मैन बनकर रह जाता है। ठीक है, पूंजीवाद की चमक धमक भरी जिंदगी में मनुष्य भूल जाता है कि वो कैद हो चुका है। अब वो कैद किसमें हो चुका है? इस उपभोक्तावादी संस्कृति में, इस पूंजीवाद में कैद होकर वो कहते हैं हर्बर्ट, हर्बर्ट म-, अ, मर्क्यूस कि भाई मनुष्य सोने के पिंजरे में बंद पंछी की तरह उसके आकर्षण में इतना खो गया है कि वो मुक्त आकाश में अपनी उड़ान भरना भूल गया है। मनुष्य को यह भी नहीं पता कि वो कैद हो चुका है, यहां तक भी मनुष्य को नहीं पता कि वो कैद हो चुका है। हालांकि मनुष्य कैद है, मनुष्य को जकड़ा जा चुका है, लेकिन उसको ये तक नहीं पता कि वो कैद हो गया है, क्योंकि जिस पिंजरे में उसको कैद करा है वो पिंजरा सोने का है, और उस सोने की चमक धमक देखकर वो उस चमक धमक में खो गया है। इसलिए पूंजीवाद के अंदर पहले तो व्यक्ति की आवश्यकताएं पैदा करी जाती हैं, पहले तो अ-, आवश्यकताएं पैदा करी जाती हैं और फिर अपना माल बेचा जाता है। पहले तो आपको बोला जाता है कि भैया फेयर एंड लवली लगा लो, काले से काला व्यक्ति भी गोरा हो जाएगा। हुआ तो आज तक कुछ नहीं किसी का, लेकिन फिर भी बाजार में दबा के बिकती हैं क्रीमें।
उसका कारण यही है कि पहले आपकी आर्टिफिशियल इच्छाएं पैदा करेगी कि भाई जब पहले क्रीमें नहीं थी तो क्या लोग नहीं रह रहे थे, है ना। यदि क्रीम लगाने से व्यक्ति गोरा होता तो फिर आज तो कोई काला होता ही नहीं। तो इसलिए आपकी पहले आवश्यकताएं पैदा करी जाती हैं, ठीक है। सोचो आज से पहले जो आपकी आज इतनी आवश्यकताएं हो चुकी हैं, क्या पहले के ज़माने में लोग इसके बिना नहीं रह रहे थे? बिल्कुल रह रहे थे। तो पहले आवश्यकताएं पैदा करी जाएंगी, फिर कमाया जाएगा उससे, है ना। अर्थात पहले तो आपके टायर में पंचर कर दिया जाएगा, फिर आगे आप ही की दुकान होगी जिससे आप पंचर भी लगवाओगे, फिर आपने ही पंचर करा और आप ही उसके पैसे ले रहे हो पंचर लगवाने के। अब बस इस तरीके से आप समझ सकते हो, ठीक है। हर्बर्ट मर्क्यूज। अब एरिक फ्रॉम, एरिक फ्रॉम क्या कहते हैं भाई? एरिक फ्रॉम का भी सीधा साधा फंडा है। ये कहते हैं देखो भाई, व्यक्ति को पूंजीवादी समाज में जो व्यक्ति, ये सारे मार्क्सवादी हैं, ये हर्बर्ट मर्क्यूज हो गए, एरिक फ्रॉम हो गए, ये सब मार्क्सवाद को फॉलो करने वाले हैं, तो सबके विचार लगभग लगभग एक ही जैसे दिखेंगे। अब ये क्या कहते हैं, मनुष्य को अलग कर दिया भाई, किससे अलग कर दिया है? समाज से अलग कर दिया। पूंजीवादी समाज ने मनुष्य को समाज से अलग कर दिया है। पूंजीवादी व्यवस्था जो है वो व्यक्ति की क्रिएटिविटी पर बाधा डालती है, क्रिएटिविटी पर बाधा डालती है, है ना। दूसरों के साथ सामाजिक संबंध नहीं स्थापित करने देना चाहती, मनुष्य को अकेला, है ना, एकांतवास में छोड़ दिया मनुष्य को, और मनुष्य का मनुष्य से अलगाव कर दिया। एक मनुष्य का मनुष्य से अलगाव हो गया। ये बेसिकली एक अमेरिकी मनोवैज्ञानिक है एरिक फ्रॉम। अब मनोवैज्ञानिक है तो एक बीमारी होती है, एक बीमारी होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, मनोविदलता, शिजोफ्रेनिया, है ना। यहां पर मैं लिख देता हूं शिजोफ्रेनिया। अब ये बीमारी क्या होती है? ये बीमारी तब होती है जब व्यक्ति जो है, एक ऐसा मानसिक रोग है, एक गंभीर रोग है, जब व्यक्ति को अपने ऊपर जो है आ, उसका दिमाग काम नहीं करता ढंग से, उसका दिमाग जो है ये चारों ओर क्या हो रहा है इसकी घटनाओं को जोड़ नहीं पाता, और वो व्यक्ति केवल अकेला रहना चाहता है। आपने बहुत सारे व्यक्ति को देखा होगा कि किसी से बात नहीं करना चाहते, उन्हें पता नहीं हो रहा होता चारों ओर हो क्या रहा है, वो अकेला रहना ज्यादा पसंद करते हैं, है ना, किसी से कोई संबंध ही नहीं रखना चाहते। तो एरिक फ्रॉम कहते हैं कि पूंजीवादी व्यवस्था के अंतर्गत मनुष्य का समाज से अलगाव हो गया, मनुष्य अकेला रहना चाहता है और इस बीमारी से ग्रस्त हो गया है, वो शिजोफ्रेनिया से ग्रस्त हो गया है वो, ठीक है। अब समाज से संबंध उसका टूट गया है, तो समाज से वापस संबंध जोड़ना उसका उद्देश्य होना चाहिए। मशीन मशीन बन के रह गया, कंप्यूटर बन के रह गया मनुष्य उदारवाद के अंदर, है ना, ठीक है। फिर जोसेफ राज स्वतंत्रता को स्वायत्तता के रूप में परिभाषित करते हैं। स्किनर ने स्वतंत्रता की गणतंत्रीय संकल्पना का विचार दिया, ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर एरिक फ्रॉम की बुक याद रखना, एस्केप फ्रॉम फ्रीडम और फियर फ्रॉम फ्रीडम, फ्रीडम, ये दोनों ही पुस्तकें इंपॉर्टेंट है एरिक फ्रॉम, एरिक फ्रॉम की। हाँ, नाम से ही थोड़ा लग रहा है ना, एरिक फ्रॉम, एरिक फ्रॉम, है ना, और freedom from, freedom of fear of freedom और एस्केप फ्रॉम फ्रीडम, तो थोड़ा सा नाम से मैच करके इसको आप याद करने का प्रयास करेंगे। बताओ क्लियर है यहां तक की कहानी?
यहां तक एरिक फ्रॉम तक क्लियर है? हाँ या ना? हाँ या ना? सबका यस आ जाए एक बार कमेंट सेक्शन में अगर यहाँ तक की कहानी बिल्कुल क्लियर हो चुकी है तो। फिर चलते हैं, थोड़ा सा रह गया, चार्ल्स टेलर के ऊपर चलते हैं। चार्ल्स टेलर के क्या विचार हैं, ठीक है, बस इतना ही रह गया है और कुछ खास अब नहीं रह गया है। पाँच से सात मिनट की क्लास और रह गई आपकी बस। एक बार जल्दी से सभी स्टूडेंट्स बता दो अगर यहाँ तक की कहानी हर एक बच्चे को क्लियर हो चुकी है तो। ठीक है, मैं फिर से आपसे वही बात कहूंगा कि भाई देखो, कोर्स कंप्लीट करना तो हमें थोड़ा सा एक स्पीड में चलना पड़ेगा, ठीक है। चीजें आपको क्लास में समझ आएंगी लेकिन आप वो चीजें भूल जाओगे, और भूलने का अब देखो यही फर्क होता है ऐसे व्यक्ति में जिसका जेआरएफ क्लियर है और ऐसे व्यक्ति में जिसका जेआरएफ क्लियर नहीं है, जिसका नेट भी क्लियर नहीं है। क्या फर्क होता है सर? यही फर्क होता है कि वो रिवीजन नहीं करता और वो रिवीजन करता है, है ना, क्योंकि सब ऐसे ही पढ़ते हैं, जैसे आप पढ़ रहे हो और लोग भी ऐसे ही पढ़ रहे हैं, लेकिन फर्क क्या है? अभी हमारी एक स्टूडेंट है, अभी रिसेंटली दिसंबर 2023 में हमारी एक स्टूडेंट ने नेट क्लियर करा है ना, आप सब जानते हो, गीता जी। वही स्टूडेंट हमसे पहले से भी पढ़ रही थी, उसके साथ और भी स्टूडेंट हमसे पहले से भी पढ़ रहे थे। तो ऐसा क्या हुआ कि उनका नेट क्लियर हो गया लेकिन औरों का नहीं हुआ, क्योंकि उनको भी मैं ही पढ़ा रहा था, आप सबको ही मैं ही पढ़ा रहा था। कारण यही है कि आपको एफर्ट लगाने पड़ेंगे, आपको सेल्फ स्टडी करनी पड़ेगी, रिवीजन करनी पड़ेगी, तभी काम होगा। ठीक है, उन्होंने मेहनत करी, रिवीजन करी, चीजों को समझा, तो क्यों नहीं हुआ, है ना। ना होने वाली चीज नहीं है, चीज तो होगी, लेकिन फर्क बस इतना है कि खाली क्लास लेने से काम नहीं होगा। क्लास में आप कॉन्सेप्ट को समझने आए हो, क्लास में आप कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छी तरीके से समझ, समझो। लेकिन अगर आप क्लास में कॉन्सेप्ट समझकर इसको दोबारा छेड़ नहीं रहे हो, दोबारा इसकी रिवीजन नहीं कर रहे हो, तो फिर इसका कोई भी फायदा नहीं होने वाला, आप भी भूल जाओगे सब चीजें। तो इसलिए मैं बार-बार इस पर बल देता हूं। <clears throat> स्वतंत्रता के लिए बाध्य किया जाना, बेटा मैंने बता दिया, आप क्लास के बाद एक बार उसको बैक करके देखना, आपको वीडियो में वहां पर पूरा एक्सप्लेन मिलेगा, वो मैंने बता दिया है रूसो के अनुसार, है ना। रिवीजन वगैरह सब हो गया, आप टेंशन मत लो, ठीक है। अब देखो चार्ल्स टेलर अपनी एक स्वतंत्रता की अवधारणा देते हैं और ये बड़ा एक अलग ही कॉन्सेप्ट बताते हैं, ये बड़ा अलग ही कॉन्सेप्ट बताते हैं चार्ल्स टेलर। ये एक चैप्टर लिखते हैं एक पुस्तक के अंदर, है ना, रेयान की एक पुस्तक थी जिसका नाम था आइडिया ऑफ फ्रीडम, इसके अंदर ये एक चैप्टर लिखते हैं जिसका नाम है what is wrong with negative liberty. What is wrong with negative liberty. इसके अंदर क्या बताते हैं, <clears throat> इसके अंदर क्या बताते हैं, आइए देखते हैं। बेटा मैंने आपको एक बताया Negative Liberty, एक मैंने आपको बताया पॉजिटिव लिबर्टी।
यानी कि सकारात्मक और नकारात्मक स्वतंत्रता, अपने आप लगा लेना, ठीक है, स्वतंत्रता आगे अपने आप लगा लेना। चार्ल्स टेलर नकारात्मक स्वतंत्रता को अवसरमूलक स्वतंत्रता बोलते हैं और सकारात्मक स्वतंत्रता को प्रयोगमूलक स्वतंत्रता बोलते हैं। यानी कि इसको मैं बोलूंगा, इसको मैं बोलूंगा अपॉर्चुनिटी कॉन्सेप्ट, इंग्लिश में अपॉर्चुनिटी कॉन्सेप्ट, और इसको मैं बोलूंगा आपका एक्सरसाइज कॉन्सेप्ट, एक्सरसाइज कॉन्सेप्ट, ठीक है। Negative liberty को अपॉर्चुनिटी कॉन्सेप्ट यानी कि अवसरमूलक, और पॉजिटिव लिबर्टी को प्रयोगमूलक यानी कि एक्सरसाइज कॉन्सेप्ट बोलते हैं, एक ही चीज है। अब देखो आपके मन में आएगा ये Negative Liberty को अवसरमूलक क्यों बोल रहे हैं, अब इस चीज को जरा सुन लो ध्यान से। Negative Liberty क्या कहती है? Negative Liberty, अ, लिबर्टी यही तो कहती है कि जहां पर हमें जैसा अवसर मिले हम वैसा काम कर सकें, जहां पर हमें जैसा अवसर मिले हम वैसा काम कर सकें, यानी कि हमें एक ऐसा अवसर चाहिए जहां पर हमारे ऊपर कोई बंधन ना लगाए और उसी अवसर का प्रयोग करके हम जो है अपनी स्वतंत्रता का उपयोग करें। तो अवसर पे डिपेंड नहीं होनी चाहिए स्वतंत्रता, अवसर के साथ साथ एक और चीज लगनी चाहिए, मूल्य उसका। अब उस स्वतंत्रता का मूल्य क्या है, दोबारा से समझा रहा हूं, दोबारा समझा रहा हूं। देखो चार्ल्स टेलर Negative Liberty को अवसरमूलक स्वतंत्रता कहते हैं, यानी कि अपॉर्चुनिटी लिबर्टी। पॉजिटिव लिबर्टी को, सकारात्मक स्वतंत्रता को प्रयोगमूलक स्वतंत्रता कहते हैं, यानी कि एक्सरसाइज कॉन्सेप्ट। अवसरमूलक स्वतंत्रता इसलिए कहते हैं क्योंकि ये व्यक्ति को जब जैसा अवसर मिले, व्यक्ति को जब जैसा अवसर मिले वैसा अवसर पर स्वतंत्रता प्राप्त कर लेनी चाहिए। Negative Liberty कहती है कि जा ऐसा अवसर जहां पर, जहां पर कोई बंधन ना हो, वो आपका जो है वो आपकी फ्रीडम है। लेकिन चार्ल्स टेलर कहते हैं ये दोनों चीजें अपने आप में गलत है। हालांकि स-, सकारात्मक स्वतंत्रता का सपोर्ट करते हैं, लेकिन सकारात्मक स्वतंत्रता का नाम बदलकर प्रयोगमूलक स्वतंत्रता कर देते हैं। तो कहते हैं ये दोनों कॉन्सेप्ट ना मजा नहीं आया इन दोनों कॉन्सेप्ट में। कहते हैं Negative Liberty के अंदर अवसर ढूंढा जाता है और अवसर देखते हुए ये नहीं देखा जाता कि उस अवसर का मूल्य क्या है। अब मूल्य क्या है, अब इस चीज को समझना। भाई आप रेड लाइट पार कर रहे हो, आप गए यहां पर रेड लाइट लगा दी, आप यहां से आ रहे हो अपनी गाड़ी दौड़ाते हो आराम से, है ना, और यहां पर रेड लाइट हो गई, एकदम रेड लाइट हो गई तो आप रुक गए। Negative Liberty कहेगी कि आपको बाधित कर दिया गया, क्योंकि Negative Liberty कहती है जो हमारा मन करेगा वो करेंगे। अब हमारा मन नहीं है रेड लाइट पे रुकने का, तो Negative Liberty कहेगी मत रुको, जाओ पार करो। तो अब देखो लाल बत्ती लगा दी, तो हमारी Negative Liberty के अंदर क्या हुआ, हमारी Negative Liberty के अंदर रुकावट आ गई।
दूसरी चीज, अगर हम वास्तव में देखें तो क्या ये रुकावट है? नहीं। क्यों? क्योंकि ये रेड लाइट हमारे लिए लगाई गई है ताकि हम सड़क पार करते हुए दुर्घटनाग्रस्त ना हो जाए और हमारी सुरक्षा पर खतरा ना हो जाए। अब ये देखो, आप मेरे को एक चीज बताओ बेटा, सुरक्षा एक तरफ, सुरक्षा ज्यादा इंपॉर्टेंट है या सड़क पार करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है? सड़क, सड़क पार करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है या सुरक्षा ज्यादा इंपॉर्टेंट है? तो आप, आप मेरे को एक बार बताओ, सुरक्षा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सड़क पार करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है? क्योंकि Negative Liberty हमें, हम जहां चाहें सड़क पार करने से रोक रही है, क्योंकि भाई हमारा मन है हम सीधे जाएं, नहीं रुक रहे हम, तो Negative Liberty हमें रोक नहीं रही वो। लेकिन अब लाल बत्ती है तो हमारी नकारात्मक स्वतंत्रता का हनन हो रहा है क्योंकि वो हमें रोक रही है। लेकिन यहां पर सड़क पार करना, सड़क पार करने से ज्यादा महत्वपूर्ण हमारी सुरक्षा। तो ये हमारी स्वतंत्रता में बाधा नहीं डाल रही, ये हमें सुरक्षा दे रही है, ये हमें सुरक्षा दे रही है। और यहां पर मूल्य किसका ज्यादा है? कम ऑन, मूल्य किसका ज्यादा है? सुरक्षा का मूल्य ज्यादा है कि सड़क पार करने का मूल्य ज्यादा है? तो जाहिर सी बात है सड़क पार करने का मूल्य ज्यादा नहीं है, मूल्य ज्यादा है सुरक्षा का। तो हर एक स्वतंत्रता का उपयोग करते हुए हमें उसका मूल्य देखना चाहिए। अगर वो स्वतंत्रता मूल्यवान है तब तो उसका उपयोग करो, अगर वो महत्वहीन है तो ऐसी स्वतंत्रताओं पर प्रतिबंध लगाना उचित है। और इसी को उन्होंने प्रयोगमूलक स्वतंत्रता कहा। ऐसी स्वतंत्रता जिसका कोई महत्व नहीं है, जो महत्वहीन है, अब जाहिर सी बात है सड़क पार, पार करना सुरक्षा के आगे महत्वहीन है तो उस पर बाधा लगाई जा सकती है, तो ऐसी स्वतंत्रताओं पर बाधा लगाना उचित होगा। तो इसलिए बाधा लगा दी और इसको बोल दिया प्रयोगमूलक स्वतंत्रता। क्लियर है यहां तक की कहानी? क्लियर है यहां तक की कहानी? नकारात्मक स्वतंत्रता को अवसरमूलक और सकारात्मक को प्रयोगमूलक स्वतंत्रता कहा। ठीक है, ये रहा एग्जाम्पल, एक बार पढ़ लेना जो मैंने अभी आपको दिया। क्लियर है यहां तक की कहानी? क्लियर है ना हर एक स्टूडेंट को? ठीक है, अब स्वतंत्रता और विधि में अंतर देखो, कॉन्सेप्ट सारे खत्म है अभी यहाँ तक। यहाँ पर जितने कॉन्सेप्ट थे सब समझा दिए, जितने व्यक्तियों ने विचार दिए, क्या करा क्या नहीं करा, वो मैंने आपको सब बता दिया है। अब मैं रूल आपका जो है फ्रीडम एंड लॉ है ना, रूल्स एंड फ्रीडम की बात करूंगा, स्वतंत्रता और विधि। देखो जब तक रूल्स नहीं होंगे, जब तक रूल्स नहीं होंगे तब तक स्वतंत्रता नहीं होगी। तो स्वतंत्रता का मतलब क्या है? विधि के अंतर्गत आशय, स्वतंत्रता, यानी कि स्वतंत्रता हमें कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मिले, स्वतंत्रता हमें लॉ के अंडर मिले, क्योंकि वो लॉ उस स्वतंत्रता को प्रोटेक्ट करता है, उस फ्रीडम को प्रोटेक्ट करता है, उसकी सुरक्षा करता है। तो सुरक्षा करेगा तो उसी विधि के अंदर सुरक्षा जो है हमें मिलनी चाहिए, तभी वो स्वतंत्रता मानी जाएगी। ठीक है, मैकिन यही कहते हैं कि स्वतंत्रता का आशय है विधि के अंतर्गत स्वतंत्रता। अब लेकिन विधि के अंतर्गत स्वतंत्रता है तो लेकिन सर मान लो एक तानाशाह आ गया, कोई हिटलर आ गया, अब वो विधि के हिसाब से चल रहा है, लेकिन उसने विधि बदल दी, उसने कानून के अंदर कुछ ज्यादा ही प्रतिबंध लगा दिए, तो वो कानून जो होना चाहिए ना वो तार्किक होना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो अतार्किक कानून है, है ना, कि कुछ भी आप पे थोप दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो पहली बात तो स्वतंत्रता विधि के अंदर होनी चाहिए, दूसरी बात वो विधि तर्कपूर्ण होनी चाहिए, वो औचित्यपूर्ण होनी चाहिए, तार्किक होनी चाहिए, रीजनल, रीजन, रीजनेबल होनी चाहिए वो, ठीक है, ताकि आपको जो है वो जस्टिफाइड होनी चाहिए वो, ठीक है। तो जॉन लॉक भी विधि के अभाव में स्वतंत्रता की कल्पना नहीं करते। जॉन लॉक भी कहते हैं भाई साहब रूल होना चाहिए, रूल ऑफ लॉ होना चाहिए ताकि हमें स्वतंत्रता मिल सके। स्वतंत्रता की गारंटी कौन देगा हमें? लॉ देगा। तो रूल और विधि में आपका जो है फ्रीडम और रूल में यही डिफरेंस है। अब कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स जो आपको पता होनी ही होनी चाहिए भाई, कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा इससे, क्योंकि आपको पता है अगर आपने JRF क्रैक करना है ना तो एक चीज और बता रहा हूं आपको, जितने ज्यादा फैक्ट याद करोगे, अब ना बहुत सारे बच्चे होंगे सर फैक्ट याद नहीं होते सर, या यही तो याद नहीं होता, नहीं तो हम आईएएस ना बन जाए। बेटा देखो, आईएएस बनो चाहे प्रोफेसर बनो या चाहे <clears throat> कुछ भी बनो, जो तुम्हारा मन करे, फैक्ट याद करने पड़ेंगे। फैक्ट याद करे बिना काम नहीं चलेगा, इस बात को तो भूल जाना। अब फैक्ट याद कैसे होंगे? जब हम या ऐसे करते हैं ना यार फैक्ट याद करने पड़ेंगे तब वो मुश्किल होता है, लेकिन जब हम किसी चीज को लेकर के बैठ जाते हैं करने तो याद रखना बहुत आसान बन जाती है चीज। हमारे लिए कोई चीज तब तक ही मुश्किल है जब तक हम उसके बारे में सोच रहे हैं लेकिन कर नहीं रहे। जिस दिन हम करना शुरू कर देते हैं वो चीज हमारे लिए आसान बन जाती है, ठीक है। अब कुछ क्रिएशंस याद रखना, long walk to freedom 1995 Nelson Mandela, date भी याद रखनी है। फ्रीडम फ्रॉम फियर 1990 डेट भी याद करनी है। आग सान सू की बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है। Capitalism and freedom Milton Friedman याद करना है, डेट हो सके जितनी ज्यादा डेट याद करोगे, जितनी ज्यादा फैक्ट याद करोगे, आपका भला है, मेरा भला नहीं है इसमें, आपका भला है। जितना ज्यादा आप स्कोर करना चाहते हो उतनी ज्यादा डेट याद करो, जितना ज्यादा आप अपना स्कोर करना चाहते हो उतनी ज्यादा बुक्स याद करो। यहां पर आपको वो बुक्स दे रहा हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। जोसेफ राज, राज की morality of freedom, principle of social and political theory Ernst Barker बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है। Element of social justice Hobhouse बहुत इंपॉर्टेंट है। Problem of, uh, political philosophy D D Raphael, ठीक है, याद कर लेना। Democratic theory essay in retrieval C V Macpherson बहुत इंपॉर्टेंट है। What, what's wrong with negative liberty, है ना, ये चार्ल्स टेलर का वही चैप्टर है, है ना, वो चार्ल्स टेलर का जो चैप्टर बताया था याद रखना है, चार्ल्स टेलर का है। हिस्ट्री एंड क्लास कॉन्शियसनेस बहुत इंपॉर्टेंट है, George Lucas. One dimensional man मैंने आपको बताया था, हर्बर्ट मर्क्यूस, मानव एक आयामी बन गया है ना, पूंजीवाद की चमक धमक में खो गया है, सोने के पिंजरे में, है ना, उसको कैद कर दिया, वो पिंजरे की चमक धमक में खो गया है, इसलिए वो अपनी सच्ची स्वतंत्रता को भूल गया है। फिर लेजिटिमेशन क्राइसिस जुर्गेन हैबरमास बहुत इंपॉर्टेंट है। Quality of life Amartya Sen, है ना, अमर्त्य सेन की ये मार्था नुसबाम के साथ, मार्था नुसबाम के साथ ये पुस्तक है the quality of life, date भी याद करनी है। डेवलपमेंट एज फ्रीडम 1999, डेट भी याद करनी है। ये सारी पुस्तकें इंपॉर्टेंट है। बताओ यहाँ तक की कहानी क्लियर है कि नहीं, एक बार यस आ जाए सभी का कमेंट सेक्शन में। ये था आपका। अब आपका लिबर्टी का कॉन्सेप्ट खत्म होता है, अब आपका कल से जो कॉन्सेप्ट शुरू होगा वो होगा इक्वालिटी का, समानता का। ठीक है, कल से जो कॉन्सेप्ट शुरू होगा वो समानता पर होगा। जल्दी से यहां तक की कहानी अगर क्लियर हो चुकी है तो भैया एक बार यस आ जाए कमेंट सेक्शन में हर एक बच्चे का। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं अब आपसे कल सुबह साढ़े दस बजे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Good bye, take care, have a great day.